Past paper से तैयारी करें या Guess paper से, क्योंकि अक्सर आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि Past paper बहुत ज़्यादा लगते हैं, अक्सर आपने लोगों को ये भी कहते हुए सुना होगा कि Guess paper बहुत ज़्यादा लगते हैं। अब लगते क्या हैं इस चीज़ को देख लेते हैं, और मैं आपको ऐसा रीज़न भी दे दूंगा कि हाँ, आप बोलोगे हाँ सर आप सही बात कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं गलत बात कर रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में बताना। अच्छा देखो भाई, आज जो है वो रात बारह बजे से पहले आप ग्रुप में ऐड होते हो तो आपको ग्रुप में काफ़ी डिस्काउंट भी मिल जाएगा और साथ ही साथ प्रीवियस तमाम मटेरियल मिल जाएगा और लेक्चर सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बारह बजे से पहले ग्रुप में आ जाएगा। आज लास्ट डे है रजिस्ट्रेशन का। नंबर आ रहा है, इसी पे जैश कैश कर कर अपना नाम, क्लास, फील्ड बता देना, हम ऐड कर लेंगे। वीडियो के आखिर में भी मैं आपको सारी डिटेल्स दे दूंगा, तो आज रात बारह बजे से पहले ग्रुप में ज़रूर ऐड होना। अच्छा भाई, सबसे पहले बात करते हैं Past paper और Guess paper. देखो, अगर आप Past paper की बात कर रहे हो ना, प्रीवियस वाले, यानी फॉर एग्जांपल आपको पेपर देना है टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में, और अगर आप टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का Past paper से तैयारी करके जाओ तो देखो बहुत कम क्वेश्चन लगेंगे, बहुत कम, आप खुद भी देख सकते हो। आप एक काम करो, अगर आपको मेरी बात पे भरोसा नहीं हो रहा तो चलो मैं आपको एक रीज़न देता हूँ, आप उस रीज़न को फॉलो करके देखो, फिर आपको यकीन हो जाएगा। सही है। आप एक काम करो, टू थाउजेंड ट्वेंटी, आ, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर वाले Past paper को, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, उसको कंपेयर करो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री वाले से, कि चेक करो कितने क्वेश्चन लगे हैं। या अगर चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री वाले Past paper को टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के Past paper से कंपेयर करो, आपको बहुत बहुत कम क्वेश्चन मिलेंगे जो रिपीट हो रहे होंगे या लग रहे होंगे, आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलेगा। तो यानी कि Past paper नहीं लगते, ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन अगर Past paper से तैयारी कर रहे हो ना तो कम से कम पाँच साल के Past paper से तैयारी करो या दस साल के Past paper से तैयारी करो, और ऐसा नहीं करो कि जस्ट आप एक साल पुराना Past paper करके जा रहे हो, ठीक है। तो ज़्यादा बेहतर क्या हो जाता है, ज़्यादा पेपर बेहतर हो जाता है Guess paper. देखो हर कोचिंग अपना Guess paper निकालता है, कुछ मुख-, आ, जो है वो लास्ट के टाइम में निकालते हैं, कुछ पहले निकाल देते हैं। तो मेरी नज़र में जो ज़्यादा बेहतर होते हैं वो Guess paper होते हैं, क्योंकि Guess paper में Past paper के ऑलमोस्ट तमाम क्वेश्चंस तो होते ही होते हैं, और वो क्वेश्चंस भी होते हैं जो इस बार लगने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। Guess paper में भी कोई बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते हैं। अगर हर चैप्टर के हिसाब से लगाओ तो हमारे में पाँच जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन है, चार न्यूमेरिकल है और दो लॉन्ग क्वेश्चन है। तो ज़्यादा क्वेश्चन हमने भी नहीं रखे हैं, लेकिन Past paper के तमाम क्वेश्चंस तो डाले ही हैं और उसके अलावा कुछ एडिशनल क्वेश्चन डाले हैं। तो अगर आप Guess paper करते हो तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, और अगर फिर Guess paper नहीं है तो Past paper की तरफ चले जाओ। लेकिन याद रखना, अगर टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का एग्जाम दे रहे हो तो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का Past paper से काम नहीं होगा, कम से कम टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और टू थाउजेंड ट्वेंटी टू दोनों करना, सही है। इस चीज़ को याद रखना, ये बहुत आपको हेल्प देगी स्ट्रेटेजी। देखो छोटे छोटी सी बातें होती हैं जो आखिर में पेपर में जाके आपको मदद करती हैं कि हाँ मैंने ये चीज़ फॉलो करी तो इससे मुझे फ़ायदा हुआ, सही है। अच्छा, अगर आप Guess paper चाहिए तो भाई हमने इसकी फ़ीस रखी है दो सौ रुपये तमाम सब्जेक्ट के लिए, पीडीएफ में मिलेंगे, नंबर आ रहा होगा शुरू में, उसमें बाय कर सकते हो। अच्छा, ग्रुप के रेट्स बता दूं, उसके बाद वीडियो को ख़त्म करते हैं। Guess paper को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखना, उसके बाद Past paper जाना, ठीक है। अच्छा, class 9 10 11 12 किसी एक ग्रुप में ऐड होना है तो फीस 3000 से 1500 हो गई है। एम डी के डी कैट में ऐड होना है तो 4500 से 3500 हो गई है। क्लास 12 और एम डी कैट में ऐड होना है तो 7500 से 4000 पे हो गई है। तो ये फ़ीस की तरतीब है, आप लोग ज़रूर इन ग्रुप्स में ऐड हो जाना। आज लास्ट डे है, अब इसके बाद ग्रुप जो है वो दिसंबर में आएंगे, जो कि पूरा महीना बाद आएगा। तो अब मैंने आपको बताया था ना भाई, हम लोग एक दिन बैठ के तमाम बच्चों को ऐड कर लेते हैं ताकि फिर पूरे महीने जो है ना हमें मुश्किल ना हो, वरना फिर बार बार ऐड करने से ये होता है कि हमें भी मुश्किल हो रही होती है, बार बार नंबर सेव करना प्रॉब्लम आ रही होती है। तो एक ही बार ऐड कर लो तो इससे ये फ़ायदा हो जाता है कि हमारे लिए भी टाइम सेव हो जाता है। तो ग्रुप में ज़रूर ऐड हो जाना, कुछ ना समझ में आया हो नंबर भी गिवन है उसी पे पूछ लेना। आज के लिए फ़ीस आपके लिए आधी है, ठीक है, सिर्फ आज के लिए। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। कीमती दुआओं में ज़रूर याद रखना।